गाइस wordpress की इस वीडियो में हम बात करेंगे how to create a drop down menu in WordPress कि आप अपनी wordpress वेबसाइट के अंदर कैसे एक Dropdown Menu क्रिएट कर सकते हैं लाइक this ठीक है। सो, अगर आप अपनी वेबसाइट के अंदर इस तरह Dropdown Menu क्रिएट करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आपने जाना है आ, अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे, ठीक है। एंड डैशबोर्ड पे जाने के बाद आपने जाना है अपीयरेंस में। एंड अपीयरेंस के अंदर गाइज यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मेन्यूज़ का, तो आपने जाना है मेन्यूज़ में। मेन्यूज़ के अंदर गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइमरी menu के अंदर यहाँ पर है home, about us and contact. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं home, about us and contact. So अगर आप यहाँ पर कोई Dropdown Menu ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। आप पेजेस को ऐड कर सकते हैं, पोस्ट को ऐड कर सकते हैं, कस्टम लिंक्स को ऐड कर सकते हैं एंड आप किसी कैटेगरी को भी as a drop down menu add कर सकते हैं, ठीक है। सो लेट्स से यहाँ पर मैं एक पेज को ऐड करना चाहता हूँ अबाउट अस के नीचे as a drop down menu, ठीक है। सो मैं यहाँ पर पेजेस को एक्सपेंड कर देता हूँ लाइक दिस एंड उसके बाद मैं जाता हूँ व्यू ऑल पे। व्यू ऑल पे जाने के बाद गाइज मैं यहाँ पर इस पेज को सेलेक्ट कर देता हूँ प्राइवेसी पॉलिसी को, ठीक है। एंड सेलेक्ट कर लेने के बाद गाइज मैं यहाँ पर ऐड टू menu के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। ऐड टू menu के ऊपर मैंने जैसे ही क्लिक किया गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राइवेसी पॉलिसी पेज जो है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर इसको ड्रैग कर लेता हूँ एंड इसको अबाउट अस के नीचे as a sub item add कर लेता हूँ, ठीक है। एंड ऐड कर लेने के बाद गाइज आपने मेक श्योर कि आपने यहाँ पर इसको चेक करना है प्राइमरी menu को, ठीक है। अगर ये आपके पास अनचेक है तो आपने इसको चेक करना है एंड then आपने इसको सेव कर लेना है, सेव menu. Menu सेव कर लेने के बाद guys now let me show you, मैं इस पेज को रिफ़्रेश कर लेता हूँ एंड यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं अबाउट अस के नीचे यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी का जो पेज है वो यहाँ पर as a drop down menu show हो रहा है, ठीक है। सो, आप इसी तरह किसी भी पेज, पोस्ट या कैटेगरी को as a drop down menu बना सकते हैं। एंड uh, आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। एंड uh, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.